नमस्कार। कक्षा आठ, एक्सरसाइज तीन पॉइंट दो का प्रश्न नंबर एक। हमें इसमें x का मान ज्ञात करना है और इसका बी पार्ट अब हम करने जा रहे हैं। तो बच्चों देखिए, ये आपको एक बहुभुज दिया है और इसमें यह भी इसका बहु बाह्य कोण है, यह भी इसका बाह्य कोण है, यह भी इसका बाह्य कोण है जो सत्तर डिग्री है, ये इसका बाह्य कोण है जो x है और यहाँ बाह्य कोण नहीं बना है तो हम खुद से बना लेंगे। ठीक है बच्चों, अब ध्यान से देखने की बात है, हमने पढ़ा था किसी भी बहुभुज के बाह्य कोणों का योग कितना होता है, 360 डिग्री होता है, है ना बच्चों। ये सबसे पहले मैंने आपको पढ़ाया था, किसी बहुभुज के बाह्य कोणों के मापों का योग 360 डिग्री होता है, यानी बाहर वाले सभी कोणों का योग 360 होगा, का योग बराबर 360 डिग्री होता है। अब आप इस आकृति को ध्यान से देखिएगा, मैं एक तरफ से शुरू करता हूं, यहां से, यह है x, इसको लिख लिया x, ये बाहर वाला कोण है। यहां बाहर वाला कोण कितना होगा देखिए ध्यान से, देखिए बच्चों ये 90 डिग्री दिया है तो ये बाहर वाला भी 90 होगा, ये सीधी रेखा है, ये 90 डिग्री यहां बना रही है तो ये वाला भी 90 डिग्री ही होगा रैखिक युग्म से। ठीक है बच्चों, तो ये 90 है तो ये बाहर वाला कोण भी 90 डिग्री होगा, तो इसलिए इसको भी प्लस कर दो 90 डिग्री। उसके बाद अगला बाह्य कोण देखें, यहां से शुरू किया था, ये बाहर वाला कोण, अब ये बाहर वाला कोण, अब ये बाहर वाला कोण, ये दिया हुआ है 60 डिग्री। इसके बाद बाहर वाला कोण है यहाँ, देखिए यहाँ ये निशान है, इस निशान का मतलब क्या होता है कि कितने डिग्री का कोण है, 90 डिग्री का है ना बच्चों, ये निशान 90 डिग्री का है, इसका मतलब ये बाहर वाला कोण 90 डिग्री का है। और देखिए x 90, 60, फिर से 90, अगला बाहर वाला कोण दिया है 70 डिग्री। अब इन पांचों को प्लस करके इनका योग किसके बराबर होना चाहिए, 360 डिग्री के बराबर होना चाहिए। तो हम इसे हल कर लेते हैं। देखिए x प्लस नब्बे प्लस आठ प्लस नब्बे प्लस सत्तर, इनको प्लस करने के लिए क्या करो, देखो सबके पीछे जीरो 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 है तो मैं एक जीरो सबके पीछे लगा देता हूँ। अब सिर्फ आप नंबर्स को प्लस कर दो, जो जीरो से पहले वाले अंक हैं उनको प्लस कर दो, नौ छः पंद्रह, पंद्रह और नौ चौबीस, चौबीस और सात इकतीस। ठीक है, तो नब्बे और वैसे भी देखो नब्बे और साठ होता है एक सौ पचास, एक सौ पचास और नब्बे हो गया दो सौ चालीस, दो सौ चालीस और सत्तर हो गया तीन सौ दस डिग्री।
बराबर आगे है, बराबर के उधर कितना है? 360 डिग्री। तो यहाँ से x, देखो 310 जो है x के साथ तो प्लस हो नहीं सकता क्योंकि ये x वाली रकम है, ये x वाली रकम नहीं है, ये समान पद नहीं है। तो 310 को हम 360 के पास ले जाएंगे क्योंकि फिर ये दोनों ही आपस में प्लस माइनस हो सकती हैं। लेकिन ये 310 बराबर से लेफ्ट साइड पे है, जब ये बराबर के आगे जाएगा तो क्या होगा बच्चों, इसका निशान चेंज हो जाएगा। तो निशान चेंज हो गया, ये प्लस का था, उधर जाके हो गया माइनस का। अब x में x बराबर 360 डिग्री में से 310 डिग्री निकाल दो, 360 में से 310 माइनस करके आएगा 50 डिग्री। तो हमने x का मान निकालना था, वो हमने निकाल दिया है, x बराबर आया है 50 डिग्री के। तो है ना बेटा मज़ेदार, बहुत इजी है। आपने सिर्फ इसमें एक ही चीज़ याद रखनी है, कोई भी बहुभुज हो, चाहे चार भुजाओं वाला, तीन भुजाओं वाला, पांच भुजाओं वाला, छह भुजाओं वाला, कितनी भी उसकी भुजाएं होंगी, उसके सभी बाह्य कोणों का योग एक सौ, तीन सौ साठ डिग्री होगा। सारे बाहर वाले कोणों का योग 360 डिग्री होगा। इस प्रॉपर्टी का यूज किया, ये 90 था तो बाहर वाला भी 90 होगा। ये यहाँ नहीं लिखा लेकिन आपने खुद से समझना है कि ये निशान है, इसका मतलब ये 90 डिग्री का है। तो बाहर वाले सभी कोणों को प्लस किया, उनको 360 से माइनस कर दिया, तो एक x हमारे पास x की वैल्यू आ गई 50 डिग्री। आशा करता हूँ ये वीडियो, यह भाग आपको समझ आया होगा। इस एक्सरसाइज के बाकी प्रश्न देखने के लिए आप मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहां पर बाकी वीडियोस को देख सकते हैं। यदि ये वीडियो समझ आया हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।